So Hello Everyone and Welcome Back to the Channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो कमपनी की तरफ से हाइरिंग बताने वाला हूँ तो एक कमपनी दोस्तो आपको पता होगा विपरो की तरफ से हाइरिंग करना इस्टार्ट कर दी है और मोबाइल से ही काम कर सकते हैं एक अच्छी अर्निंग भी कर सकते हैं तो मैं आपको पूरा प्रूफ दिखाऊंगा कि कैसे आपको रेजिस्ट्रेशन करना है तो सारी चीजे इस वीडियो में आपको डीटेल में मिलने वाली है और वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी तक आपने फुल स्टैक वेब डिवलोप्मेंट में जाके इन्रोल नहीं किया है तो अभी तक चैनल पे नहीं है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजेगा और अगर अभी तक आपने टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं किया तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम चैनल भी जरूर जोइन कर लीजेगा तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको दोनों कंपनी की हाईरिंग में complete detail बताने वाला हूँ तो दोस्तों यहाँ पे Wipro की तरफ से जो हाईरिंग है उसमें दोस्तों जो role उन्होंने प्रोवाइड किया है Wipro Work Integrated Learning Program है जिसमें दोस्तों जो last date उन्होंने बताई है वो 15 Feb है तो उससे पहले ही जाकर के दोस्तों आप apply कर लिजेगा super set पे apply करना है तो कैसे करना है वो भी अभी मैं बता दूँगा और यहाँ पे दोस्तों जो eligible है वो 21, 22 और 23 में अगर graduate होने वाले है 23 में तो दोस्तों वो भी जाकर के apply कर जकते है और 21 और 22 batch भी यहाँ पे eligible होने वाला है और यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा percentage criteria की बात कर लेते है तो 10th pass होना जरूरी है 12th pass होना जरूरी है और graduation में दोस्तों 60% या फिर 6.0 CGPA से उपर होना चाहिए ठेक है यह criteria है दोस्तों और इन में थोड़ा सा हम लोग rounds की बात कर लेते हैं तो total दोस्तों यहाँ पे 2 round होने वाले है और इन दोनों round में सबसे पहला दोस्तों आपका online assessment round होने वाला है फिर second round दोस्तों आपका business discussion round होने वाला है तो दोस्तों काफी जादा यहाँ पे इनों ने criteria लगाया है और I hope सारे लोग दोस्तों यहाँ पे eligible होगी अगर आपका 60% से नीचे है graduation में तो दोस्तों यहाँ पे आप eligible नहीं होगे तो इसको ध्यान रखना है तो यह दोस्तों एक पहली opportunity है जो vipro की तरफ से यहाँ पे निकल के आई है तो अभी मैं आपको यहाँ पे laptop की screen पे लेके चलूँगा और कैसे apply करना है वो भी चीज़े मैं एक बार दिखा दूँगा और दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग इंडिया मार्ट की तरफ से बात कर लेते हैं जो opportunities निकली है उसके लिए क्या करना है completely दोस्तों घर बैठे आपको work करना है जिसमें 1000 पर डे आपको मिलने वाला है लेकिन इसमें काम क्या होगा तो वो चीज हम लोग टोनार से discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास एक computer होना चाहिए means laptop होना चाहिए और आपके पास android phone होना चाहिए pan card, आधार card होना चाहिए और आपका खुद का एक bank account number होना चाहिए जो verified होना चाहिए तो अगर आपके पास इतनी भी चीजे हैं तब भी दोस्तों आप आसानी से जो है यहाँ पे apply कर सकते हैं इसमें कोई भी दोस्तों direct interview वगेरा नहीं होने वाला है on spot दोस्तों आपका जो है वहाँ पे online test होगा ठेक है वो भी google form के दुरू अभी मैं आपको बता दूँगा कि कैसे होने वाला है तो वो भी चीजे explain कर दूँगा और इसमें दोस्तों Hindi और English आना जरूरी है अब यहाँ पे बात कर लेता है कि काम क्या होने वाला है तो दोस्तों India Mart जो है एक e-commerce platform है जहाँ पे दोस्तों different जो sellers होते हैं अपने product को लाते हैं और यहाँ पे जो है add करते हैं तो आपको इतना सा करना है जो sellers है दोस्तों वहाँ पे उनसे आपको बात करनी है और उनके profile को India Mart में यहाँ पे profile पे बनाना है create करना है उनके profile को और उनके जो products है उनको अच्छे से जो है आपको design करना है ठीक है और create करना है add करना है बस इतना सा काम करना है आपको और यहाँ पर दोस्तों बता दो कोई भी student यहाँ पर apply कर सकता है और complete process दोस्तों यहाँ पर मैं discuss करने वाला हूँ वीडियो में तो चलते हैं वीडियो के laptop की screen पर और वहाँ पर मैं सारी चीज़े explain करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपने योटोब पर आ चुका हूँ तो अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe और telegram जो नहीं किया तो दोस्तों link description में join जरूर कर लीजेगा और यहाँ पर full stack developer आप देख सकते हैं जा करके apply कर लीजेगा और यह तीनों company में दोस्तों जा करके आप apply कर स मैंने आपको बता दिया ctc आप देख सकते हैं package यहाँ पर available है और यहाँ पर sally भी है आप यह भी देख सकते हैं तो यहाँ पर हम लोग important चीजे बात करते हैं यह भी मैंने आपको बता दिया 21, 22, 23 batch यहाँ पर eligible है और bachelor of computer application bca होना जरूरी है और bachelor of science bsc eligible steam computer science information technology mathematics statistics electronics and physics होना ज लें online assessment of business discussion round होगा और यहाँ पर एक service agreement है 60 month का ठेक है तो यहाँ पर जो है इनका bond है 60 month का तो यहाँ पर जाकर करके दोस्तों आप apply now पर click करके आप apply कर सकते हैं तो इस Wipro की तरफ से job निकली है अगर दोस्तों यहाँ पर computer science btec की तरफ से कोई भी ऐसी job आती है उनकी लिए opportunities तो वो भी दोस्तों यहाँ पर वीडियो में मैं जो है next वीडियो में या फिर जब भी उनकी job निकलेगी Wipro की तरफ से तो वहाँ पर मैं आपको share कर दूँगा अब यहाँ पर पहली job के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं कि India Mart की तरफ से जो opportunities निकल तो mandatory requirement क्या है you should own a computer with good internet android phone होना चाहिए mobile number SIM for freelancer work pen card और आधार काड होना चाहिए तो यहाँ पर आपको कैसे करना है यहाँ पर आपको अपना email डालना है तो यहाँ पर email पर जो है मैंने यहाँ पर डाल दिया है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है how you understood the profile ठीक है तो यह आपको वीडियो देख लेनी है कैसे काम करना है how to continue applying to this job yes करके आपको ऐसे करके दोस्तों यहाँ पर 2019 pages है आपको fill कर लेना है अगर आपको कहीं लगता है कि कहीं कुछ issue आ रहा है तो आप बता सकते हैं इसी में दोस्तों आप online test भी दे सकते हैं यहीं पर जैसे आप page में आप निकला इंडिया मार्ट की तरफ से तो आई हूब दोस्तों यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिजेगा और टेलिग्राम चैनल भी जरूर जोइन कर लिजेगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए